Hello everybody, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी English एडुकेटर। सो बच्चों, आज हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं? आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारी फ्लेमिंगो बुक की फर्स्ट पोम, जो कि है my mother at sixty six. सारी पोइट्रीज़ बहुत अच्छी हैं, बहुत अच्छे तरीके से लिखी हुई हैं। ये पोइट्री बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल लैंग्वेज में लिखी गई है और इतनी छोटी पोम है कि आपको पढ़ने में भी मज़ा आएगा। So let's start my mother at sixty six और इसकी पोएटेस हैं कमला दास। सबसे पहले हम पोएट के बारे में पढ़ते हैं कि पोएट कौन है। The poet Kamala Das also wrote by her pen name of Madhavikutty. She was born in Kerala and is one of the India's first poets. तो जो हमारी पोएट कमला दास है वो अपना पेन नेम जो है, यानी कि स्कूल में या आइडेंटिटी कार्ड में हर जगह अपना नाम क्या लिखती है, माधव माधवी कुटी। ओके, वो कहाँ बॉर्न हुई है? केरला में बॉर्न हुई हैं और ये इंडिया की सबसे फर्स्ट पोएट्स रह चुकी हैं, शुरुआती पोएट्स रह चुकी हैं। Her subject matter is basically related to her personality, which is beautiful, sensitive, bold and tormented. तो जो भी सब्जेक्ट ये चूज़ करती हैं अपनी पोएट्री को लेके या जिस भी सब्जेक्ट के ऊपर ये अपनी पोम को लिखती हैं, वो बिल्कुल इन्हीं की पर्सनालिटी जैसी होती है। और इनकी पर्सनालिटी कैसे, ये काफ़ी ब्यूटीफुल हैं, काफ़ी सेंसिटिव हैं, यानी इमोशनल हैं, काफ़ी बोल्ड हैं और टॉर्मेंटेड है, यानी कि अपनी इनर फीलिंग्स को बहुत बोल्डली एक्सप्रेस करने की हिम्मत रखती हैं। External factors do not reflect in her writings. जितने भी बाहर के फैक्टर्स हैं जो किसी की भी लिखावट को अफेक्ट कर सकते हैं, वो इनको फ़र्क, उससे इनको फ़र्क नहीं पड़ता है। Her writings bring out her true inner feelings. जो भी ये लिखती हैं, जहाँ पर भी इनकी कलम चलना स्टार्ट होती है, इनकी रियल ट्रू इनर फीलिंग्स, अंदर की जो भावनाएं हैं, इमोशंस हैं, वो बाहर आ जाती हैं एंड वो उसी को ही एक्सप्रेस करके ब्यूटिफुली पोम को फ्रेम करती हैं। Okay, so this was all about our poet. Now introduction of the poem. अब पोम को स्टार्ट करने से पहले मैं एक छोटा ओवरव्यू दे देती हूँ। ये जो पोम है खुद कमला दास के बारे में ही है, यानी खुद पोएटिस के बारे में ही है। वो कहीं से आई हैं अपने घर पर, अपनी मॉम के पास, ओके, कुछ दिन शायद छुट्टियां मनाने, एंड वहाँ से कुछ दिन छुट्टियां मनाने के बाद वो वापस कोचिन एयरपोर्ट जाती हैं क्योंकि वो वापस अपने काम के लिए जा रही हैं। जब रास्ते में, मतलब जब घर से एयरपोर्ट तक वो जाती हैं, रास्ते में वो कार में देखती हैं अपनी मॉम को कि उनकी मॉम जो है वो साइड में डोज कर रही हैं, यानी कि सो रही हैं। और उनके फेस जब देखती हैं कमला दास, तो वो देखती हैं कि उनकी मदर कितनी ओल्ड हो गई हैं।
सडनली रियलाइज़ करने लग गई हैं कि वो कितनी ओल्ड हो गई हैं, उनके फेस पर रिंकल्स हैं, झुर्रियाँ हैं और उनका फेस कितना वॉर्न यानी काफ़ी पेल हो गया है, यानी बुढ़ापे से काफ़ी पीलापन, येलोइश हो गया उनका फेस बहुत। तो वो जो है एक अजीब सा डर डेवलप करने लगती हैं अपने दिल में कि कहीं मैं अपनी माँ को खो ना दूँ, कहीं मेरी मदर की डेथ ना हो जाए, कहीं ऐसा ना हो कि मैं वापस जब आऊँ तो मैं अपनी मॉम को मिल ही नहीं पाऊँ। ऐसा लग रहा था कि उनकी मॉम जो सो रही है वो एक डेड बॉडी डेड बॉडी जैसी लग रही है क्योंकि वो इतनी ओल्ड है। तो एक तरीके का डर, जो फियर है, वो उनके दिल में आने लगे, उनके दिमाग में आने लग गया कि कहीं मैं अपनी मॉम को खो ना दूँ। और उसके बाद रास्ते में वो क्या देखती हैं, वो देखती हैं कि कुछ ट्रीज़ निकल रहे हैं। ऐसा नहीं होता जब हम कार में बैठते हैं तो बहुत सारे ट्रीज़ जब हमको दिखते हैं साइड में तो वो लगता है वो पीछे की तरफ छूट रहे हैं तेज़ गाड़ी में, क्योंकि गाड़ी की स्पीड इतनी ज़्यादा है तो ऐसा लगता है ट्रीज़ पीछे की तरफ छूट रहे हैं। तो वो देखती हैं कि ट्रीज़ स्प्रिंट हो रहे हैं, यानी पीछे की तरफ ऐसे छूट रहे हैं, तो उन्हें लगता है कि कहीं, मतलब वो एक ऑपोजिट चीज़ दिखती है। वहीं उनकी मॉम जो काफ़ी वीक है, कितनी मोशनलेस है, एक डेड बॉडी की तरह सो रही हैं, उसी के कॉन्ट्रास्ट जब वो अपना ध्यान भटकाने के लिए वो विंडो के बाहर देखती हैं कार की, तो वो देखती हैं कि ट्रीज़ कितनी स्पीड में जा रहे हैं, जो कि बिल्कुल ऑपोजिट है उनकी मॉम से। फिर वो विंडो के बाहर देखती है कि कुछ बच्चे, कुछ यंग बच्चे, कितने एनर्जेटिक बच्चे बाहर निकल के आ रहे हैं, spilling out of their homes, यानी अपने घरों के बाहर निकल के आ रहे हैं। तो बच्चे और एक डेड, एक बूढ़ी औरत को कितना कॉन्ट्रास्ट है, यानी कितना डिफरेंस है दोनों में। वो कितनी बूढ़ी है, कितनी मोशनलेस है, एक डेड बॉडी जैसे लग रही है उनकी फेस है जिंदा पर ऐसे सो रही है जैसे डेड बॉडी लग रही है, इतनी ओल्ड हो चुकी है, इतने रिंकल्स हैं। और ऑन the contrast window के बाहर कार की वो देखती है कि यंग बच्चे, full of life, full of energetic energy, सारे बच्चे घूम रहे हैं। तो ये सब चीज़ें बहुत कॉन्ट्रास्टिंग है। फाइनली जब वो एयरपोर्ट पे जाती हैं तो वो अपनी मॉम को एक बार मुड़ के देखती है एंड फिर वो तीन बार स्माइल करती हैं, like smile smile and smile. तो बेसिकली वो रियलाइज़ करती हैं कि बचपन में भी मुझे ऐसा ही डर फील हुआ था, क्योंकि शायद वो बचपन में बिछड़ गई थी अपनी माँ से, काम के लिए चली गई होंगी शायद बाहर, तो यही डर उनको फील होता था कि कहीं मेरी माँ मुझसे दूर ना हो जाए, कहीं उनकी डेथ ना हो जाए। वही डर उनको वापस रियलाइज़ हो रहा है कि उनकी डेथ हो रही है और अपनी मॉम से वो डिपार्ट हो रही है। लेकिन फिर वो ब्रेवली फील करती कि नहीं, मैं वापस आऊँगी और मैं अपनी मॉम को मिलूंगी। इस होप से वो स्माइल करके अपनी मॉम को सी ऑफ करके एयरपोर्ट में फ्लाइट में बैठ के चली जाती हैं। सो यहीं पे हमारी स्टोरी होती है finish. So let's begin with our introduction. Mothers are God's greatest gift to humanity. Obviously जो मदर्स हैं, जो हमारी मॉम्स हैं, वो भगवान का सबसे बड़ा ग्रेटेस्ट गिफ्ट है हम लोगों के लिए और हर इंसान के लिए। The poet Kamala Das and through her poem My Mother at sixty six, she portrays her sudden realization that her mother has grown old and may pass away any time. तो इस पोएम के थ्रू जो पोएटेस है कमला दास, वो अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर रही हैं कि उनकी मॉम की जो एज है वो बढ़ती हुई एज है, वो ओल्ड होती जा रही है और इसके साथ साथ उनके दिल में एक डर आता जा रहा है कि कहीं वो उनकी माँ को खो ना दे, कहीं शी उनकी डेथ ना हो जाए, क्योंकि एक एज के बाद इंसान की डेथ होती है और उनकी इन, उनका ऐसा वीक चेहरा देख के, इनका ऐसे रिंकल्स वाला फेस देख के उनको ये डर और बढ़ जाता है पोएटेस के दिल में। The poem is based on a beautiful mother daughter relationship और ये जो पूरी पोम है एक बहुत सुंदर माँ और बेटी के रिलेशनशिप पर बेस्ड है। ओके, पोम Explanation। अब यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं हमारी पोम का एक्सप्लेनेशन। ऑल्सो यहाँ पर जितने भी पोएटिक डिवाइसेस यूज होंगे इस पोम में वो भी हम सब यहाँ पे कवर करेंगे। Okay, so let's begin with the poem. Driving from my parents' home to Cochin last Friday morning, I saw my mother beside me, doze, open-mouthed, her face ashen like that of a corpse, and realized with pain that she was as old as she looked, but soon put that thought away. तो कहाँ से स्टोरी, कहाँ से पोम स्टार्ट हो रही है, वो बता रही कि मैं जो पोएटेस है वो अपनी पेरेंट्स के घर से ड्राइव करते हुए कार में बैठी हुई हैं और कहाँ जा रही हैं, कोचिन एयरपोर्ट जा रही है, कोचिन की तरफ जा रही है। और ये सुबह सुबह की बात है, यानी फ्राइडे मॉर्निंग की बात है जब वो जा रही है एयरपोर्ट की तरफ। और साइड में कौन बैठा हुआ है, साइड में उनकी मदर बैठी हुई हैं जो कि क्या कर रही हैं, डोज कर रही हैं, यानी अ शॉर्ट स्लीप, थोड़ी देर के लिए बुजुर्गों को, बूढ़े लोगों को जैसे कार में नींद आ जाती है ना, तो ऐसे छोटा सा नैप जो लेते हैं, सो रही हैं, वैसे सो रही हैं उनकी मोम। और कैसे सो रही हैं, माउथ ओपन्ड, सोते वक्त उनका मुंह थोड़ा सा खुला हुआ है। हर फेस एशन लाइक, एशन का मतलब क्या होता है, वेरी पेल लाइक ऐश, राख की तरह, जैसे काली राख होती है उसके जैसे, वैसे उस तरीके से बोलते हैं हम ऐश लाइक या एशन। तो उनका फेस इतना झुर्रियों से भरा हुआ है कि उनका फेस राख जैसा, एशन लाइक लग रहा है। That of a corpse, corpse यानी कि डेड बॉडी, यानी कि जब एक डेड बॉडी लेटी हुई रहती है तो उसका चेहरा जिस तरीके से, जैसे समझो कलर निकल गया है, कलर उड़ गया है पूरी फेस में से और चेहरा राख जैसा अजीब सा हो गया है, वैसा फेस लग रहा था पोएटेस को उनकी मॉम का। And realised with pain that she was as old as she looked. और इसी चेहरे को देखते ही जो पोएटेस है उन्होंने वहीं पर रियलाइज किया कि मेरी माँ अब बहुत ओल्ड हो रही है, जितनी उनकी एज है उतनी ओल्ड अब वो दिख भी रही है। एंड 66 क्या है, 66 उनकी एज है, जो उनकी एज है उतनी ही ओल्ड अब वो दिख रही हैं। And as soon she looked but soon put that thought away. अब वो देख रही हैं, वो फील कर रही हैं कि मेरी माँ ओल्ड हो रही है और उनको ये रियलाइज़ हो रहा है, ये डर कहीं ना कहीं अंदर खा रहा है पोएटेस को कि कहीं मेरी मदर की डेथ ना हो जाए, कहीं वो इस दुनिया को छोड़ के, मुझे छोड़ के, अकेला छोड़ के चली ना जाए। और इस थॉट को, इस नेगेटिव थॉट को अपना से दिमाग हटाने के लिए, थोड़ा सा अपने आप को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए उन्होंने उधर मुँह कर लिया और विंडो के बाहर, कार की विंडो के बाहर देखने लग गई अपना माइंड डिस्ट्रैक्ट करने के लिए। कौन? Poetess.
And looked out at young trees sprinting, the merry children spilling out of their homes. तो जैसे ही वो विंडो के बाहर देखती हैं, वो क्या देखती हैं कि यंग ट्रीज यानी फ्रेश हरे भरे खिले हुए ट्रीज जो है वो स्प्रिंटिंग कर रहे हैं, यानी स्प्रिंट कर रहे हैं, shooting out of the ground, यानी कि यंग ट्रीज कुछ ज़मीन से ग्रो हो रहे हैं और कुछ ट्रीज, क्योंकि गाड़ी उनकी फास्ट मूव कर रही है, कार तेज़ चल रही है, तो कभी-कभी होता है हम गाड़ी के विंडो के बाहर देखते हैं तो हम जब तेज़ चल रहे होते हैं तो बाकी सारी चीज़ें जो पेड़ पौधे ग्रीनरी जो भी हमें गाड़ी के बाहर दिख रही है वो स्प्रिंट हो रही है, यानी पीछे की तरफ जल्दी जल्दी छूटती जा रही है। तो एग्जैक्टली वही उन्होंने फील किया और वही उन्होंने देखा। तो पोएटेस जब बाहर देखती है तो उन्हें क्या दिखता है कि बिल्कुल फ्रेश यंग जो ट्रीज हैं वो स्प्रिंट कर रहे हैं, यानी पीछे की तरफ छूट रहे हैं। और ये चीज़ किसके ऑपोजिट है? उनकी मॉम के ऑपोजिट, जो बिल्कुल डेड बॉडी जैसे लेटी हुई है, और यहाँ पे ट्री स्प्रिंट यानी फास्ट मूव कर रहे हैं, यानी पीछे की तरफ छूट रहे हैं। जो मॉम है उनका फेस एशन लाइक यानी राख जैसा हो चुका है, बहुत पेल है, और यहाँ पे ट्रीज कैसे हैं? यंग, खिले हुए, बिल्कुल फ्रेश। तो जो वो उनके साथ अपने अपनी मॉम के फेस को देख रही हैं और जो विंडो के बाहर देख रही हैं, वो दोनों चीज़ें क्या हैं? कॉन्ट्रास्टिंग है, यानी कि ऑपोजिट्स हैं। But after the airport security check, standing a few yards away, I looked again at her. अब फाइनली जो पोएटेस हैं वो एयरपोर्ट पहुंच गई हैं और फाइनली अब सिक्योरिटी चेक हो रहा है, यानी कि अब जो पोएटेस हैं वो सी ऑफ करके अपनी मॉम को बाय बाय बोल के जा रही हैं फ्लाइट में बैठने के लिए। उन्होंने कुछ यार्ड्स यानी कुछ कदम दूर खड़े होकर फिर से मुड़ के एक आखिरी बार अपनी मॉम को देखा, और जब उन्होंने देखा तो उनका फेस कैसा था? वॉन। वॉन यानी कि कलरलेस, जैसे बुजुर्ग लोगों का, बूढ़े लोगों का होता है, जिसमें से, जिसमें कोई चार्म नहीं होता, कोई ग्लो नहीं होता है, फेस में फ्रेशनेस नहीं दिखती, रिंकल्स और झुर्रियों से बड़ा भरा हुआ फेस होता है, वैसा फेस वॉन फेस होता है। तो वैसा फेस उन्होंने जब मुड़ के देखा आखिरी बार तो उनको अपनी मॉम का वैसा फेस दिखा। Pale as a late winter's moon, और उनकी मॉम का फेस उनको और कैसा दिखा? लेट विंटर्स मून जैसा पेल दिखा। अब लेट विंटर्स मून यानी क्या होता है? जब विंटर का सीजन ख़त्म होने वाला होता है तो जो विंटर के टाइम पे जो मून होता है वो क्लियरली नहीं दिखता, बहुत फॉगी दिखता है, यानी कि जो फॉग होता है, जो धुंध होती है, धुंधला धुंधला दिखता है, वो मून के सामने आ जाती है तो मून क्लियरली नहीं दिखता, खुल के बाहर नहीं आता, धुंध के पीछे छुप जाता है, यानी जो फॉग होता है वो सामने आ जाता है। तो एग्जैक्टली वैसा ही मून जैसा फेस जो है उनको अपनी मॉम का लग रहा था कि जो क्लियर नहीं दिख रहा है, जिसके ऊपर बहुत सारी झुर्रियाँ हैं, जो फ्रेश नहीं है, जो अपना पूरा चार्म, ग्लो, लाइट फेस जो ख़त्म कर चुका है, जो लोगों का जवानी में होता है वैसा नहीं है। अब उनकी मॉम कैसी हो गई, बहुत ओल्ड हो गई है, अपनी ब्यूटी खो चुकी है। तो वैसा लेट विंटर्स मून जो होता है उस मून जैसा उनको अपनी मॉम का फेस दिखता है।
And felt that old familiar ache. तो जब वो अपनी माँ को देखती है उनको फेस कैसा दिखता है, उनको वॉर्न दिखता है और old winters moon, late winters moon जैसा दिखता है। तो जब उनको ये फेस देखती है तो उनको ये फैमिलियर एक, यानी जाना पहचाना दर्द, एक यानी पेन, ये जाना पहचाना दर्द अपनी माँ से बिछड़ने का फिर से याद आ जाता है। क्यों? क्योंकि उनका ये चाइल्डहुड फेयर था, ये बचपन का डर था। क्योंकि बचपन में भी वो एक बार अपनी मॉम से, अपनी माँ से इस तरीके से अपार्ट हो गई थी, यानी कि अलग हुई थी, शायद कुछ आगे फर्दर स्टडीज़ करने के लिए या जॉब के लिए या आगे की पढ़ाई कंटिन्यू करने के लिए वो अपनी मॉम से दूर हुई। तो तब भी उनको इतना ही दुख हुआ था अपनी मॉम से दूर जाने का। तो ये जो फैमिलियर एक है, यानी अपनी माँ से बिछड़ने का ये जाना पहचाना जो दर्द है, वो उनको फिर से फील होने लगा, क्योंकि इस वक्त भी वो एयरपोर्ट पे अपनी मॉम से दूर जा रही थी, यानी बिछड़ रही थी। तो ये बचपन का जो डर, जो बचपन में माँ से बिछड़ने की जो फीलिंग है, वो उनको फेमिलियर लग रही थी, यानी जानी पहचानी लग रही थी। अब भी वो ऐसा ही फील कर रही थी। But all I said was see you soon अम्मा। लेकिन फिर भी उन्होंने कुछ नहीं बोला अपनी माँ से और बोला सी you soon अम्मा। वो केरला में बॉर्न हुई है, साउथ इंडियन है, that means वो लोग अपनी मॉम को क्या बोलते हैं, अम्मा। तो उन्होंने अपनी माँ को बोला मैं फिर से जल्द मिलूंगी अम्मा। All I did was smile and smile and smile. सिर्फ क्या किया पोएटेस ने, स्माइल स्माइल एंड स्माइल। वो स्माइल करी, मुस्कुराई और सिर्फ मुस्कुराई और कुछ नहीं बोली। अब यहाँ पर तीन बार स्माइल क्यों यूज हुआ है, लेट्स सी। फर्स्ट स्माइल जो यूज हुआ है इसका मतलब है रियलाइजेशन। रियलाइजेशन, उनको क्या चीज रियलाइज हुई, वो बचपन का फैमिलियर एक। पहली बार वो इसलिए स्माइल करी कि उनको रियलाइज हुआ है कि मुझे वो बचपन का माँ से बिछड़ने का जो दुख है वो रियलाइज हो रहा है, और साथ में ये रियलाइज हो रहा है कि उनकी माँ जो है अब बूढ़ी हो रही हैं, ओल्ड हो रही हैं, एज की बढ़ती एज के साथ जो उनकी डेथ है वो पास आ रही है। तो ये सारी चीज़ें रियलाइज हुई। जो दूसरी बार उन्होंने स्माइल यूज़ किया वो क्यों यूज़ किया, as a brave front. Brave front यानी जब उन्होंने ये पहली स्माइल में रियलाइज़ किया कि मेरी मॉम बहुत ओल्ड हो रही है और शायद she can pass away, वो मर सकती है, उनकी डेथ हो सकती है, फिर उन्होंने थोड़ा सा अपने आप को ओवरकम किया इस दर्द से और ब्रेव फ्रंट रखा, यानी बहुत बहादुरी से स्माइल किया कि नहीं ऐसा नहीं होगा, मैं अपनी माँ से मिलूंगी। और थर्ड स्माइल उन्होंने क्यों यूज किया वर्ड, इसलिए यूज किया for the hope of seeing her mother next time.
तो तीसरे स्माइल का क्या मतलब है? तीसरे स्माइल में उनको उम्मीद आई कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा, मेरी मॉम की डेथ नहीं होगी, मैं वापस आऊँगी और फिर से अपनी मॉम से मिलूँगी, उनको हग करूँगी, उनसे बातें करूँगी जैसे इस बार मैंने करी है और जैसे हर बार मैं करती हूँ। तो इसीलिए तीन बार उन्होंने यहाँ पे स्माइल यूज़ किया है कि smile smile smile. First smile realization कि मेरी मॉम ओल्ड हो रही है, उनकी डेथ होने वाली है या कभी भी उनकी डेथ हो सकती है। सेकंड स्माइल का मतलब है ब्रेव फ्रंट, यानी बहादुरी से उस नेगेटिव थॉट को अपने दिमाग से निकालना और होप रखना। थर्ड, वो उम्मीद, वो होप रखना कि मैं अपनी माँ से पक्के से हंड्रेड परसेंट मिलूंगी, लौटूंगी तो वो मुझे मिलेंगी, अलाइव मिलेंगी और हम लोग वैसे ही इंजॉय करेंगे जैसे हर बार करते हैं। सो, इसीलिए तीन बार स्माइल यूज़ किया गया है इस पोम में। और इसी के साथ हमारे पोम का एक्सप्लेनेशन होता है ख़त्म। And let's discuss some poetic devices जो कि इस चैप्टर में, इस पोम में यूज़ किए गए हैं। सो फर्स्ट पोएटिक डिवाइस जो यूज़ हुआ है वो है सिमिली। सिमिली का क्या मतलब होता है? It is the comparison of two things by using as और लाइक। जब आप दो चीज़ों को कंपेयर करते हो, दोनों में कंपैरिजन दिखाते हो और बीच में किस वर्ड को यूज़ करते हो, या तो आप वर्ड यूज़ करते हो एज या तो वर्ड यूज़ करते हो लाइक। तो पोम में सिमिली कहाँ यूज़ हुई है? Her face ashen like that of a corpse. जब ये लाइन यूज हुई है तो फेस को किससे कंपेयर किया गया है? कॉर्प्स, यानी डेड बॉडी से कंपेयर किया गया है। और क्या वर्ड बीच में यूज किया गया है? लाइक। तो फेस और कॉर्प्स यानी मॉम के फेस और डेड बॉडी को कंपेयर किया गया, दो चीज़ों को बीच में वर्ड यूज किया लाइक। तो इस लाइन में हमारी सिमिली यूज होती है। एक लाइन और है जहाँ पे सिमिली यूज होती है, as a late winter's moon. तो यहाँ पर भी फेस को कंपेयर किया गया है किससे? लेट विंटर्स मून से। तो face and late winter's moon दो चीज़ों को कंपेयर किया और बीच में क्या वर्ड यूज हुआ है? एज। तो यानी इन दो लाइंस में सिमिली यूज हुई है। सेकेंड आपका जो लिटरेरी डिवाइस या पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है वो है metaphor. It is the direct comparison of two things without the use of the use of as और लाइक। तो मेटाफर में भी हम दो चीज़ों को कंपेयर करते हैं, यानी दो चीज़ों का कंपैरिजन हो रहा है, पर ये डायरेक्टली आप कंपेयर कर रहे हो, इसमें एज या लाइक जैसे वर्ड्स यूज नहीं हो रहे। तो कौन सी लाइन है जिसमें मेटाफर यूज हुआ है? द मेरी चिल्ड्रन स्पिलिंग, यानी मॉम को किससे कंपेयर किया है? मेरी चिल्ड्रन यानी हैप्पी चिल्ड्रन, खुश बच्चों से कंपेयर किया गया है। ओके, एंड खुश बच्चे कौन से? जो अपने घरों से बाहर निकल निकल कर आ रहे हैं, उनसे कंपेयर किया गया है। और बच्चे कैसे होते हैं? एनर्जेटिक, फुल ऑफ लाइफ। और मॉम का फेस कैसा है? मॉम का फेस बिल्कुल डल है, बहुत पेल है, जिसमें कोई लाइफ नहीं है, कोई एनर्जी नहीं है। तो दो चीज़ों का कंपैरिजन हुआ है बिना usage of the words like as या लाइक। तो यहाँ पे मेटाफर यूज हुआ है।
Personification. When we give human characteristics to animals और प्लांट्स और नॉन लिविंग थिंग्स, जब आप एनिमल्स या नॉन लिविंग थिंग्स को कोई ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स, कोई ऐसी क्वालिटी के साथ लिख देते हो जिसमें इंसानों की क्वालिटी एसोसिएट होती है, उसे हम पर्सोनिफिकेशन कहते हैं। ट्रीज स्प्रिंटिंग, स्प्रिंटिंग यानी कि मतलब तेज तेज चलना या छूटना, तो इंसान तेज चल सकते हैं या पीछे की तरफ दौड़ सकते हैं। ट्रीज तो नॉन लिविंग है, लेकिन क्या है, एक जगह पर स्टिल है, दे कैन नॉट मूव। तो ट्रीज स्प्रिंट हो रहे हैं यानी मूव हो रहे हैं, तो ये क्या है, ये एक ऐसी चीज को ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक दे दिया है जो कि मूव ही नहीं हो सकती, तो यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन आपका यूज हुआ है। फोर्थ है repetition. It is the repetition of a word और phrase to create a poetic effect in the poem. जब आप पोम में कुछ चीज़ों को या कुछ लाइंस या वर्ड्स को बार बार रिपीट करते हो ताकि ब्यूटीफुल एक पोएटिक इफेक्ट मिले पूरी पोम को, उसे हम कहते हैं रेपिटेशन। तो किस लाइंस में रेपिटेशन यूज हुआ है? The poet repeats these words, smile and smile and smile. तो उसने तीन बार स्माइल यूज किया है, तो यहाँ पे आपका रेपिटेशन यूज हुआ है। फिर आता है ऑलिट्रेशन। एलिट्रेशन क्या होता है? It is a repetition of the consonant sounds in the line of a poem. आपको अगर पता होंगे कि वावल्स क्या होते हैं, जो हमने बचपन में पढ़े, वो होते हैं ए ई आई ओ यू, ये हमारे हैं वावल्स। इनके अलावा जितने भी लेटर्स होते हैं उन्हें हम बोलते हैं कॉन्सोनेंट्स। ओके, तो जिस लाइन में दो कॉन्सोनेंट्स, यानी जिस लाइन में अगर कोई वर्ड्स लिखें और उन दोनों वर्ड्स के जो फर्स्ट लेटर्स हैं वो कॉन्सोनेंट्स हैं, यानी वावल्स को छोड़ के कोई भी दूसरे लेटर्स हैं साथ में यूज हुए हैं, तो उसे हम कहते हैं एलिट्रेशन। जैसे यहाँ पे यूज हुआ है माय मदर, पूरी लाइन में माय मदर साथ में आया है, तो स्टार्टिंग फर्स्ट लेटर क्या है, एम, इसका भी, इस वर्ड का भी और इस वर्ड का भी, यानी कि ये कॉन्सोनेंट साथ में यूज हुआ है और यहाँ पे एलिट्रेशन नाम का पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है। That thought, again first two letters are T, तो यहाँ पे क्या यूज हुआ है, alliteration. I said was see you soon, तो सेड, सी, सून, ये तीनों क्या है, कॉन्सोनेंट एस यूज हुआ और तीनों जो, जो वर्ड्स उनके फर्स्ट लेटर कॉन्सोनेंट है, तो that means in तीनों लाइंस में कहीं ना कहीं एलिट्रेशन हुआ है यूज। तो ये सारे पोएटिक डिवाइसेस थे। So children, this was the end of our explanation of our poem. I hope आपको पूरी पोम अच्छे से समझ में आई होगी, सारे पोएटिक डिवाइसेस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे, कोई डाउट नहीं होगा। और अगर आपको कोई डाउट हो तो आप हमारी वीडियो लिंक्स देख सकते हैं। अगर वीडियो लिंक्स आपको यूट्यूब पे नहीं मिल रही हैं तो आप कहाँ देख सकते हैं, एक छोटा सा स्टेप है जिसको फॉलो करके आप हमारी वीडियोस को गूगल पर भी देख सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस गूगल पे जाना है और हमारी वेबसाइट का नाम Magnet डॉट कॉम डालना है। जैसे ही आप उसे सर्च पे डालेंगे, इस तरीके का एक आपके सामने वेबसाइट का पेज खुल जाएगा, जहाँ पे अलग अलग क्लासेस हैं, class twelfth, eleven, tenth, ninth, eighth, जो भी क्लासेस के आपको वीडियोस देखने हैं। फॉर एग्जाम्पल मुझे क्लास इलेवेंथ का इंग्लिश देखना है तो मैं क्लास इलेवेंथ पे क्लिक करूंगी। जैसे ही मैं क्लास इलेवेंथ पे क्लिक करूंगी तो क्लास इलेवेंथ में पढ़ाने वाले सारे टीचर्स जो भी सब्जेक्ट्स लेते हैं उन सबके इस तरीके से बॉक्स बन के आ जाएंगे। यहाँ पे है इंग्लिश क्लास इलेवेंथ, जो कि मैं सब्जेक्ट लेती हूँ। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो मैंने जितने भी चैप्टर्स पढ़ाए हैं उनकी लिस्ट आ जाएगी यहाँ पे, जिसमें पोम्स हैं, उसकी समरी है, टॉपिक के एक्सप्लेनेशन है, चैप्टर के क्वेश्चन एंड आंसर्स, सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे first chapter portrait of a lady का इंट्रोडक्शन देखना है तो मैं इसमें क्लिक करूंगी। जैसे ही मैं क्लिक करूंगी यहाँ पर मेरी वीडियो प्ले हो जाएगी, यानी कि चलना स्टार्ट हो जाएगी और आप मेरी पूरी वीडियो को देख सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। सो आई होप आपको समझ में आया होगा कि कैसे हमारी वीडियोस तक आपको पहुंचना है अगर वो यूट्यूब पे नहीं मिल रही हैं। तब तक के लिए bye bye and take care.